आप देख रहे हैं TNB.
उत्तर प्रदेश में कोरोना लॉकडाउन 31 मई तक बढ़ाने का फैसला लिया गया है। राज्य सरकार की तरफ से जानकारी दी गई है कि एहतियात बरतते हुए एक हफ्ते के लिए पाबंदियों को और बढ़ा दिया गया है। Kanpur में हुई CM Yogi Adityanath की cabinet meeting में यह फैसला लिया गया है। बताया गया है कि राज्य में 31 मई सुबह 7 बजे तक पाबंदियां लागू रहने जा रही है। वहीं औद्योगिक गतिविधियों को पहले की तरह ही चालू रखा जाएगा। आइए इसके बारे में जरा विस्तार से जान लेते हैं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में पहले के मुकाबले अभी हालात काफी बेहतर हैं और लगातार कोरोना पॉजिटिविटी रेट में कमी देखी जा रही है। इन सब के बीच उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने ऐलान किया है कि लॉकडाउन को और एक हफ्ते बढ़ा दिया जाए। पहले जो लॉकडाउन 24 मई को सुबह 7 बजे खुलने वाली थी, उसे बढ़ाकर 31 मई सुबह 7 बजे तक कर दिया गया है। इस दौरान टीकाकरण, औद्योगिक गतिविधियां, चिकित्सक कार्य जैसी जरूरी सेवाएं चालू रहेंगी और इसके अलावा हर चीज पर पहले जैसी ही पाबंदियां बनी रहेगी। बेवजह बाहर घूमने पर मनाही रहेगी। सार्वजनिक वाहनों को अनुमति होगी, लेकिन वे 50% क्षमता के साथ ही अपना संचालन कर सकेंगे। लॉकडाउन के दौरान सभी को मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और कोरोना से जुड़े अन्य प्रोटोकॉल का पालन करना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में उत्तर प्रदेश में कोरोना के 6046 नए मामले सामने आए हैं और तकरीबन 17,540 लोग इलाज के बाद डिस्चार्ज हो चुके हैं। इसका मतलब ये है कि संक्रमितों से ज्यादा रिकवरी रेट है, जो कि एक अच्छी खबर है। साथ ही अब तक पिछले 24 घंटे में कुल 3,65,548 टेस्ट सैंपल की जांच की गई है। पहले से अभी के हालात जो है बेहतर हो चुके हैं और इस बेहतर हालात को देखते हुए योगी सरकार ने जो है इस हालात को और बेहतर करने के लिए लॉकडाउन एक हफ्ते बढ़ाने का फैसला लिया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि वह प्रदेशवासियों के जीवन और जीविका को सुरक्षित रखने के लिए संकल्पित है। इसी के साथ अब ये वक्त ही बताएगा कि ये लॉकडाउन जो है 31 मई को भी खुलता है या फिर उस दिन इसको और जो है इसकी अवधि जो है बढ़ा दी जाती है। हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।